बिहार स्नातक एडमिशन में सभी University ने अपना अपना डेट बढ़ा दिया है, नई डेट यहाँ पे जारी कर दी गई है और इसी दिन से ऑनलाइन होगा। अब बिहार के किसी भी University से है नई अपडेट के साथ यहाँ पे ऑनलाइन एडमिशन का डेट जारी कर दिया गया है BA BSc part one admission के लिए। तो सभी University का एक एक करके यहाँ पे मैं डेट बताऊँगा, नया डेट क्या है, पुराना डेट यहाँ पे हटा दिया गया है और नई डेट जारी की गई है। कुछ University ने डेट बढ़ा दिया है तो कुछ University ने डेट को पीछे कर दिया है, यानी जल्द जो है ऑनलाइन प्रक्रिया के लिए यहाँ पे सभी ने डेट अपना अपडेट किया है और इसी डेट के साथ आप ऑनलाइन एडमिशन होगा सभी University में। तो एक एक करके आइए देखते हैं किस University में आपका किस दिन से ऑनलाइन होने जा रहा है। तो फटाफट वीडियो को शेयर कर दे और ज़रूर से बोलेंगे वीडियो ज़रूर पूरा देखिएगा, हर University का अपडेट आपको इसी वीडियो में देखने को मिल जाएगा, बस पूरी जानकारी यहाँ पे देखिएगा। पहले बात करें पाटलिपुत्र University में, तो पहले तेईस मई से एडमिशन शुरू होना था, डेट को बढ़ा दिया गया है और पच्चीस मई से ऑनलाइन नामांकन जो है वो शुरू किया जाएगा। सभी University का यहाँ पे डेट बताएंगे, ठीक है, डिटेल में यहाँ पे देख लीजिए कि पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय स्नातक बीए BSc बीकॉम सत्र 2022-25 में नामांकन के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है। स्नातक में एक लाख दस हज़ार पचास सीटों पर नामांकन होगा। 25 मई से लेकर 12 जुलाई तक आप ऑनलाइन कर पाएंगे। साथ ही साथ मेरिट लिस्ट जो है, पहली मेरिट लिस्ट जो है 16 जुलाई को ही जारी कर दी जाएगी, यानी 12 जुलाई तक आपका ऑनलाइन होगा और चार दिन में मेरिट लिस्ट आ जाएगा। 27 जुलाई का फर्स्ट मेरिट लिस्ट के अनुसार काउंसलिंग एवं नामांकन किया जाएगा। 30 जुलाई तक कॉलेज नामांकन एवं वैलिडेट कर उसे कंफर्म करेंगे, यानी डेट यहाँ पे जारी कर दिया गया है, ठीक है। तो क्या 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 डॉक्यूमेंट्स लगेंगे इस पे मैंने कल शाम में वीडियो दिया था, पाटलिपुत्र University वाले देख लेंगे। अब बात करेंगे दूसरे University का। सी या आईसीएसई के बच्चे घबराए नहीं, उनके लिए आ, लास्ट में जो है वो डेट रखा गया है, देख सकते हैं, क्योंकि अभी उनका रिजल्ट आया नहीं है, ठीक है, इसलिए नामांकन के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 12 जुलाई रखी गई है। तब तक उनके रिजल्ट भी आएंगे और वो भी ऑनलाइन कर सकेंगे। अब यहाँ पर देख लेते हैं दूसरे University का क्या अपडेट जारी किया गया है। University में ऑनलाइन करने के लिए सबसे पहले आपको सर्च करना है bihar help dot in, उसके बाद नीचे की ओर जाना है और यहाँ पे आपको सभी University का ऑनलाइन लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप अपना ऑनलाइन एडमिशन यहाँ पे करा पाएंगे। जैसे देखें पाटलिपुत्र University का लिंक भी यहाँ पे जारी कर दिया गया है और यहाँ से आप डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके ऑनलाइन एडमिशन जो है वो यहाँ पे करा सकते हैं। लास्ट में आपको ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलेगा, ये लिंक जो है वो आपका 25 मई को अब एक्टिव हो जाएगा। तो है ललित नारायण मिथिला University दरभंगा की। तो दरभंगा की बात करें तो दरभंगा वाले छात्र बिल्कुल घबराए नहीं, यहाँ पे भी एडमिशन की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पे शुरू होने जा रही है दरभंगा University में। और डेट की बात करें तो डेट क्योंकि आपका पाटलिपुत्र में 25 मई से है, दरभंगा University जो है वो आपका सीबीएसई रिजल्ट का वेट कर रही है और ये भी आपका 30 मई तक। बिहार बोर्ड के बच्चे आप सबके लिए एक धमाकेदार खबर। डाउटनट के बारे में आप तो जानती होंगे, जहां कोई भी सवाल को स्कैन करके आप बस पांच सेकंड में अपने कोई भी सवाल का वीडियो सोल्यूशन पा सकते हैं। वही डाउटनट ने इस बार बिहार में टॉपर्स की लड़ी लगा दी है। यहां पढ़ रहे बच्चे रैंक वन, जी हां, रैंक वन के साथ साथ रैंक फोर, रैंक फाइव, रैंक सेवन और रैंक एट हासिल किए हैं। इस जोश को कायम रखते हुए डाउटनट ने अपने अगले बैच जिसका नाम है हासिल बैच लॉन्च किया है, जो कुछ ही दिनों में शुरू होने वाला है। तो अगर आप कक्षा दसवीं या बारहवीं बिहार बोर्ड हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं तो आज ही जाइए और अपने आप को हासिल बैच के लिए नीचे दिए गए लिंक पर जाकर रजिस्टर करें, जहां 10 साल से अधिक एक्सपीरियंस टीचर की टीम आपको टॉपर बनाने में जी जान लगा देगी। तो जल्दी से जाइए और खुद को रजिस्टर कीजिए।
ऑनलाइन की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पे शुरू कर देगी। तो दरभंगा University की ये फाइनल अपडेट यहाँ पे जारी की गई है। अब बढ़ते हैं दूसरे University की, मगध University का। तो मगध University में थोड़ी बहुत गड़बड़ चल रही है, जिस वजह से एडमिशन का डेट जो है वो अटका पड़ा हुआ है। फिर भी यहाँ पे एडमिशन की बात करें कि आपके मगध University बोधगया में एडमिशन जो है वो कब से शुरू किया जाएगा, तो इसमें एडमिशन की बात करें तो जून के फर्स्ट वीक में यानी एक से सात जून के बीच जो है हर हाल में मगध University Online Admission की प्रक्रिया शुरू कर देगी, क्योंकि ऑनलाइन पोर्टल के लिए यहाँ पे वेबसाइट जो है वो अपडेट किया जा रहा है। ऑनलाइन प्रक्रिया यहाँ पे भी जल्द शुरू की जाएगी। वीर कुंवर सिंह University आरा की, कि आरा में आपका एडमिशन कब से शुरू किया जाएगा, तो आरा वाले विद्यार्थी बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे। वीर कुंवर सिंह University आरा की बात यहाँ पे की जा रही है। इसके लिए छात्रों को बता दें कि यहाँ पे भी ऑनलाइन पोर्टल जो है वो अपडेट किया जा रहा है, क्योंकि अब अब ग्रेड का काम चल रहा है यहाँ से, जिसमें आपको छः से सात दिन का समय लग सकता है। तो 30 मई से 1 जून तक जो है ऑनलाइन की प्रक्रिया वीर कुंवर सिंह University में शुरू हो जाएगी और सभी छात्र यहाँ पे एडमिशन ले पाएंगे। जेपी University का, जेपी University का कि इसमें आपका ऑनलाइन की प्रक्रिया कब से शुरू करेगी जेपी University, तो यहाँ पे जान लीजिए जेपी University में छात्रों को आ, हर साल ये अब लेट शुरू करती है और इस बार भी लेट शुरू कर रही है। तो आपको बता दें कि 7 जून के आसपास जो है जेपी University की नई डेट यहाँ पे जारी आ, की गई है। सूत्रों के हवाले से जो अपडेट आई है, पहले यहाँ पे 1 जून का अपडेट चल रहा था, लेकिन अब इसे बढ़ाकर 7 जून कर दिया गया है। भूपेंद्र नारायण मंडल University की बात की जाए मधेपुरा का, मधेपुरा में एडमिशन कब होगा, तो अभी तक इस वेबसाइट पे कोई फाइनली अपडेट जारी नहीं किया गया है आपके ऑनलाइन एडमिशन के रिगार्डिंग। तो छात्र बिल्कुल तैयार रहें, कभी भी ऑनलाइन एडमिशन के रिगार्डिंग अपडेट इसका आ सकता है। फिर भी आप उम्मीद लगा सकते हैं कि आपका जून के सेकेंड वीक में भूपेंद्र नारायण University जो है वो ऑनलाइन की प्रक्रिया शुरू कर देगी। पूर्णिया University का, पूर्णिया University में आपका एडमिशन जो है वो कब से होगा, तो पूर्णिया University में एडमिशन की प्रक्रिया बहुत अलग है, इसीलिए यहाँ पे एडमिशन में थोड़ा लेट हो रहा है। जहाँ सभी University में एडमिशन शुरू हो रहा है, पूर्णिया University जो है अभी भी पीछे हो रखी है। कारण ये है कि पूर्णिया University का जो पोर्टल है उसमें कुछ खराबी आ गई है, जिसका अपडेट का काम चल रहा है। तो यहाँ पे अपडेट का काम जैसे ही ख़त्म होता है, पूर्णिया University जो है अपना अपडेट जारी करेगी। और यहाँ पे फाइनल एग्जाम भी चल रहा है, इस वजह से पूर्णिया University जो है अभी तक डेट कंफर्मेशन के साथ जारी नहीं की गई है। लेकिन एक्सपेक्टेड डेट की बात करें, एक्सपेक्टेड डेट क्या है, तो जून में आपकी एडमिशन की प्रक्रिया जून के प्रथम सप्ताह में पूर्णिया University शुरू कर देगी। आगे बात करें, आगे बात करें यहाँ पे मुंगेर University का कि मुंगेर University में, मुंगेर विश्वविद्यालय में एडमिशन का क्या प्रोसेस है और कब से ये एडमिशन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। तो मुंगेर University के छात्र बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे। एडमिशन के लिए यहाँ पे जो अपडेट जारी किया गया है वो 30 मई से लेकर 2 जून तक ऑनलाइन की एडमिशन का डेट जो है वो जारी कर दिया जाएगा। यानी करीब करीब सभी University जो है ऑनलाइन एडमिशन जो है वो डेट यहाँ पे जारी कर रही है। और साथ ही साथ ही आपको ये भी बता दें कि इस बार जो है एक्स्ट्रा पैसा नहीं लिया जाएगा। आप किसी University में एडमिशन ले रहे हैं तो इस बार अगर आप, आप फ़ोन पे से या यूपीआई आईडी किसी से भी आप पेमेंट करते हैं तो आपको अतिरिक्त चार्जेज जो लग जाते थे 10 रुपये, 20 रुपये, 40 रुपये, ये चार्जेज जो है अब नहीं लगेंगे। यानी जो आपका साढ़े चार सौ रुपया, चार सौ रुपया जो आपका ऑनलाइन चार्ज है उतना ही लगेगा। क्योंकि आप बहुत सारे छात्र जो है खुद से करने लगे हैं, डिजिटल ज़माना हो गया है तो खुद से ही ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करते हैं तो उन्हें बचत होगा, ऐसा यहाँ पे कहा गया है। देखिए यहाँ पे, पे साफ साफ लिखा हुआ है कि ऑनलाइन फॉर्म भरने पर अब नहीं देनी होगी अतिरिक्त राशि। ठीक है, आप यूपीआई रुपे डेबिट कार्ड से अतिरिक्त राशि नहीं लगेगी। ठीक है, छात्रों की समस्याएं सुन ली गई है। पहले ऑनलाइन एडमिशन में अतिरिक्त चार्जेज लगते थे, UPI ID, RuPay card, debit card से पेमेंट करते थे तो एक्स्ट्रा चार्जेज किसी को बीस, किसी को चालीस, किसी को पचास, इस तरीके से लग जाते थे। अब वो चार्ज नहीं लगेगा। अब आप यूपीआई आईडी से अब आराम से डेबिट कार्ड से पेमेंट कर पाएंगे। तो सभी अपडेट यहाँ पे बता दिया गया है सभी University का। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर आपने वीडियो पूरी देखी होगी तो। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। बने रहें University एडमिशन की पल पल के अपडेट सबसे पहले आपको ABHISHEK Tutorial पे देखने को मिलती रहेगी। Thanks for watching this video. Video को शेयर जरूर करें।